हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आपके साथ जो वीडियो लेकर आई हूँ वो है कि आप gmail अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी और शुरू करती हूँ इसे बताना। तो सबसे पहले आपको गूगल खोल लेना है। तो आप डेस्कटॉप पर हो, मोबाइल पर हो, जहाँ पर भी हो, गूगल ओपन करो इस तरीके से। जो सर्च का बटन है उसमें जाओ, वहाँ पर लिखो जीमेल। तो यहाँ पर मैं यहाँ टाइप करती हूँ जीमेल। यहाँ पर आप चाहो तो जीमेल साइन अप भी लिख सकते हो, लॉगिन भी लिखोगे तब भी साइन अप के लिए ऑप्शन आएगा। यहाँ पर मैंने आ, खोल लिया है और अब मैं फर्स्ट वाला जीमेल ओपन कर रही हूँ। तो जीमेल मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पर देखें आपको ऑप्शन आएगा create an account, sign in, create an account. मैं क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करती हूँ। यहाँ पर मैंने क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक किया है। इसके बाद आप देखेंगे कि जब मैं इस पर क्लिक करूँगी तो एक आ, कुछ फॉर्म जैसा चीज़ ओपन होगी। तो चलिए यहाँ पर हम आ, क्लिक करते हैं क्रिएट एन अकाउंट पर और एक फॉर्म जो फिलअप हो रहा है उसको हम ओपन कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे चले क्लिक किया, यहाँ पर मैंने क्रिएट एन अकाउंट पर। देखिए यहाँ पर आपको आएगा फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ये कुछ फॉर्म जैसी चीज़ें फिलअप करने के लिए। तो चले मैं यहाँ पे फर्स्ट नेम पे जाती हूँ। यहाँ पर आप अपना जो भी आप अपना नाम है आपका वो नाम यहाँ पे फिल करें। तो ये बॉक्स जो है वो इम्पोर्टेंट है, बिना बिना इसको फिल किए आप अकाउंट नहीं क्रिएट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे अपना फर्स्ट नाम डाल दिया, सेकंड नाम डाल दिया है। चलो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड नाम डालने के बाद अब नेक्स्ट आएगा यूज़र नेम डालने के लिए, ठीक है। तो यूज़र नेम क्या होता है, जो आपका अकाउंट जो आप क्रिएट करना चाहते हो वही कहलाता है यूज़र नेम। उसी से आप आइडेंटिफाई करोगे कि ये आपकी आईडी है। तो यूज़र नेम में भी आप अपने हिसाब से, अगर आपने पहले से कोई चूज़ करके रखा हुआ है तो वो आप क्रिएट करें, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो आपने चूज़ किया हो वो नेम अवेलेबल हो। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं कर रही हूँ तो सारे के सारे ऑलरेडी टेकन है, मतलब किसी और ने ये नाम से आईडी बनाई हुई है। तो मुझे कुछ यूनिक सा डिफरेंट सा डालना होगा ताकि वो आईडी अब तक किसी ने नहीं क्रिएट की है और ये गूगल जो है वो ये आईडी मेरी एक्सेप्ट कर ले जो मैं चाह रही हूँ। तो चले यहाँ पे मैं मल्टीपल ट्राई कर रही हूँ। यहाँ पे आपको नीचे में सजेशंस भी देते हैं, अगर आप प्रीफर करते हो सजेशंस लेना तो आप सजेशंस के थ्रू भी आईडी क्रिएट कर सकते हो, लेकिन मैं अपना खुद का चाह रही हूँ कि जो मुझे ईज़िली याद रहे। तो यूज़र आईडी यूजुअली दोस्तों वैसी ही बनानी चाहिए जो कि आप याद रख सकें। भूलने वाले यूज़र आईडी बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको इम्पोर्टेंट काम के लिए जी अपना आईडी बनाना है तो आप ऐसी आईडी बनाएं, ऐसा नाम रखें जो आप आसानी से याद रख सकें। तो यहाँ पर चले मेरे को मल्टीपल टाइम लग रहे हैं क्योंकि ये बार-बार गूगल ये बता रहा है कि ऑलरेडी टेकन है ये आईडी।
और दोस्तों उस आईडी में आप अपना नाम डाल सकते हैं, अपना नाम के साथ साथ आप नंबर्स और लेटर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ों के साथ आप आईडी जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि सिर्फ लेटर्स भी हो सकते हैं, नंबर्स एंड लेटर्स मिक्स्ड हो सकते हैं। तो ये इस तरीके से आपको अपनी आईडी क्रिएट करनी है। फाइनली मैंने जो है वो अपनी आईडी के लिए यूज़र नेम डाल दिया है और एक गूगल ने वो अप्रूव भी कर दिया कि ये हो सकता है, it's not taken by anyone. अब नेक्स्ट पर हम आते हैं, वो है पासवर्ड। तो पासवर्ड दोस्तों आप अपने हिसाब से सेट करें। देखिए पासवर्ड जो होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए कि कोई ईज़िली गेस ना कर सके। तो ऐसे पासवर्ड आप डालें जो कि आपको याद भी रहे और आप कोई आपकी आईडी को हैक ना कर सके। अगर आप इजी सा पासवर्ड डालोगे तो कोई भी ईज़िली उसको हैक कर लेगा। तो हैकर्स तो हर जगह अवेलेबल होते हैं। तो पासवर्ड आप ऐसा डालो कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो। मैंने पासवर्ड डाल दिया, अब मैंने नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है। यहाँ पर आने के बाद भी आपको कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपको फ़ोन नंबर डालने के लिए। तो फ़ोन नंबर अगर आप फिल करोगे तो वो बहुत ही अच्छा, आप इजीली रिकवर कर सकते हो अपनी आईडी को। अगर आपकी आईडी गुम हो गई या आप नहीं आइडेंट रिकॉग्नाइज़ कर पा रहे हो या पासवर्ड भूल गए हो तो। साथ ही यहाँ पर रिकवरी ईमेल डालने के लिए आपको कह रहा है, वो भी आप डाल सकते हो। मैं नहीं डाल रही हूँ, ऑप्शनल है वैसे वो दोनों चीज़ें आप नहीं भी डाल सकते हो, लेकिन डालोगे तो आपके लिए ही फ़ायदा है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और जेंडर पूछ रहा है, वो दोनों चीज़ आपको फिल करनी है और अब नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद ये प्राइवेसी एंड टर्म्स आएगा। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, नीचे ड्रैग करके लाना है, I agree का बटन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर ही मैंने इसको I agree कर दिया है और अब एक आपका ब्रांड न्यू gmail अकाउंट जो है वो खुल चुका है। तो चले यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका जो इनबॉक्स है वहाँ पर आप पहुँच जाएंगे डायरेक्ट। ये देखें ये जीमेल खुल चुका है। और दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आप इससे जीमेल ही यूज़ नहीं कर सकते हो इस अकाउंट से, इस अकाउंट से आप वो सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो जो कि गूगल का अपना है। जैसे कि मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये तो मैं आपको दिखा रही हूँ एक जनरल सी चीज़ें जो आपके जीमेल में अवेलेबल है। जैसे कि कंपोज करने के लिए आपको यहाँ पे प्लस बटन का साइन है, वहाँ पे कंपोज लिखा हुआ है, इनबॉक्स है, स्टार्स है, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी इस इनबॉक्स आपके gmail अकाउंट के अंदर। इसके अलावा क्या है, आइए चलिए देखते हैं। अभी आप सोचोगे कि आपने जो अकाउंट तैयार किया वो कैसे मैं पता कुछ करूँ कि वो वही है। यहाँ पे आप देख सकते हो एस लिखा हुआ, मैंने चूँकि सारा पिंटो के नाम से अकाउंट क्रिएट किया, यहाँ पे आपको नीचे में आईडी भी दिख रही है जो आपने चूज़ की थी वो, साथ ही नीचे साइन आउट वगैरह का भी ऑप्शन है। इसके बाद ये जो डॉट्स आपको दिख रहे हैं इस पर आप क्लिक करोगे तो ये सारी चीज़ें आप सिर्फ इस ही अकाउंट से चाहे तो एक्सेस कर सकते हो। जैसे कि यूट्यूब अगर आप चाहते हो, यूट्यूब में भी आप सेम अकाउंट से लॉगिन कर सकते हो, प्ले स्टोर में कर सकते हो, ड्राइव में कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इजीली ये सारी चीज़ें कर सकते हो दोस्तों। तो चलो दोस्तों वीडियो ख़त्म करते हैं। Bye bye, take care.
ये था इजी सा प्रोसेस gmail account create करने का दोस्तों। तो चलो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर वीडियो पसंद आया तो मैं फिर मिलूँगी नेक्स्ट अपनी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।